Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? मैं बढ़िया हूँ एंड होप करती हूँ आप सब भी बढ़िया होंगे। इवनिंग से जो है ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने अपने लिए चाय बनाने के लिए रख दी है। मौसम अभी मतलब ऐसा है, बिल्कुल ठंडियों में तो चाय वैसे ही बहुत अच्छी लगती है। अच्छी अदरक वाली चाय बना के पियो, बहुत अच्छा सा लगता है। बट अभी मौसम भी ऐसा है, थोड़ा सा बारिश वाला मौसम है, बारिश भी हो जाती है, तो इस समय और भी अच्छा लगता है चाय पीना। तो बस मैंने अपने लिए चाय बनाई और मैंने यहीं पे साइड में आज जो है पालक की सब्ज़ी बनानी थी, पिसी पालक पालक पनीर। तो मैंने क्या किया था, पालक को अच्छे से ब्लांच कर लिया था, अच्छे से दो तीन बार वॉश करके और फिर कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल के पालक डाल दी थी और बस ढक के उसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था, एक दो बार चला दी थी। तो इस तरीके से ब्लांच हो गई है पालक। अभी यहाँ पे अरहम बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है, उसको लहसुन खाना है, लहसुन बहुत पसंद है। तो मैं तीन चार कली लहसुन लहसुन जो होती है उसको तल देती हूँ या फिर या फिर सेक के उसे दे देती हूँ तो वो खा लेता है। तो इससे सर्दी वगैरह भी नहीं होती, अच्छी होती है लहसुन ठंडियों में। वैसे हम लोग को सबको पसंद, मुझे भी पसंद है, मेरे मतलब मायके में भाई को भी बहुत पसंद है लहसुन। तो बस यहाँ पे मैं पालक पनीर की तैयारी कर रही हूँ। साथ में यहाँ पे मैंने लहसुन भी अरहम को तल के दे दी है। तो इसके लिए मैं ये वाले चॉपर का यूज़ कर रही हूँ। आज प्याज वगैरह जो है मैं ग्राइंड नहीं करूँगी, इसी में चॉप करके डाल दूँगी। तो बस यहाँ पे मैं प्याज को छोटे छोटे टुकड़े में कट करके और चॉपर में डाल के चीज़ चॉप कर रही हूँ। ये वाले चॉपर ना बहुत अच्छे हैं, मतलब जैसे आपको जल्दी है, जल्दी से चॉप करना है, टाइम नहीं है आपके पास, तो उस टाइम पे ना ये बहुत ज़्यादा काम में आते हैं। इसमें आप ना हर वेजिटेबल चॉप कर सकते हो, लाइक प्याज टमाटर तो ठीक है, आप इसमें गाजर भी चॉप कर सकते हो, शिमला मिर्ची, पत्ता गोभी, हर सब्ज़ी इसमें, भाजी भी आप लाइक पालक वगैरह भी बहुत जल्दी है तो चॉप कर सकते हो इसमें। और पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाना है तो उसे भी आप फटाफट इसमें अच्छे से देख के डाल दो एंड चॉप कर लो, अच्छी बारीक चॉप हो जाती है। तो हर तरीके से ये काम में आता है। और इसमें आप चटनियाँ भी बना सकते हो, लाइक टोमेटो की सिंपल सी चटनी चाहिए या बिही की चटनी चाहिए। एकदम बिही की मिक्सी में क्या होता है, या तो वैसे रुक रुक के चलाओ या फिर आप एक साथ ऐसे चला दोगे ना एक बार में तो एकदम चिकनी वाली पिस जाती है। तो इसलिए आप इसमें एक बार बना के देखना, इसमें काफ़ी अच्छी चटनी बनती है। तो यहाँ पे जो है मेरी प्याज है, मिर्ची है और लहसुन है, सब मैंने इसमें मिक्स कर दिया था। तो ये सब हो गई हैं चॉप अच्छे से। अभी मैं इसके डालने वाली हूँ सीधा कढ़ाई में। तो कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल लिया था, इसमें राई ज़ीरे डाले हैं और कोई भी खड़े मसाले नहीं डाले हैं आज, क्योंकि जो है घर पे ही मम्मी ने जो जितने भी खड़े मसाले होते हैं ना सबको पीस के गरम मसाला बनाया है। तो घर पे जब हम गरम मसाला बनाते तो वो काफ़ी अच्छा बनता है, तो वही मैं डालूँगी इसमें। अलग से कुछ भी मैंने तेज़ पत्ता वगैरह कुछ भी नहीं डाला है।
बस तो मैंने यहाँ पे प्याज डाल दी है, इसे अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। देन इसमें टमाटर मटर वगैरह भी ऐड करूँगी। पहले मैंने सोचा था इसी चॉपर में से मैं ये टमाटर वगैरह भी चॉप कर लूँगी, बट मैंने सोचा थोड़ा सा इसे टमाटो को ग्राइंड कर लेती हूँ तो उससे ज़्यादा अच्छी प्यूरी बन जाएगी। तो फिर टमाटर को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और फिर उसे भी ऐड करूँगी। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मटर भी ऐड कर दिए थे और अभी प्याज और मटर दोनों बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इसमें मैंने जो टमाटर की प्यूरी बना के रखी हुई है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से हमें सेक लेना है जब तक ये अच्छे से ऑयल रिलीज़ ना करे। इसमें मैं अभी मसाले भी ऐड कर दूँगी ताकि मसाले भी बहुत अच्छे से कुक हो जाए। तो इसमें मैं सारे बेसिक मसाले डाल रही हूँ, हल्दी, धनिया और कश्मीरी लाल मिर्च। हल्दी मैंने बिल्कुल नाम की डाली, बिल्कुल थोड़ी सी। थोड़ा सा गरम मसाला मैंने अभी डाल दिया है, थोड़ा सा मैं बाद में भी डालूँगी। एंड इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है एंड अच्छे से हमें इसे सेक लेना है। जब तक हमारा ये जो प्यूरी वगैरह ये अच्छे से कुक हो रही है, यहीं पे मैंने जो पालक ब्लांच करके रखी हुई थी मैं इसे भी पीस लूँगी। एंड यहाँ पे मैंने पीस ली है सारी पालक और अभी इसमें मैंने मसाले में डाल दिया है नमक ताकि थोड़ा सा और जल्दी कुक हो जाए। पहले मैं डाल नहीं रही थी क्योंकि फिर बाद में उतना मुझे अंदाज़ नहीं रहता है नमक का कि कम होगा क्या, तो फिर बाद में पर फिर मैंने डाल दिया ताकि अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो जाए। मसाले जितने अच्छे से सिक जाते हैं, प्याज टमाटर की हमारी प्यूरी होती है वो जितने अच्छे से कुक होती, ग्रेवी मतलब जितने अच्छे से कुक होती उतना अच्छा सब्जियों में टेस्ट आता है। तो मसालों को ना अच्छा सा टाइम लेके सेकना चाहिए।
अभी इसमें मैं बना रही पालक
पालक पनीर तो मैंने पनीर ले लिया है और उसको अपने हिसाब से ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है। बहुत ज़्यादा मैं शेप वगैरह पे ध्यान नहीं देती क्योंकि ये वाला पनीर थोड़ा सा ऐसा था भी, तो मैंने अपने हिसाब से इसको कट कर लिया है। आप चाहो तो ट्रायंगल वगैरह भी कट कर सकते हो। मैं भी बनाऊंगी किसी दिन, मैंने अभी तक वो ट्रायंगल शेप में कट करके नहीं बनाया है जैसे होटल वगैरह में पनीर मिलता है, बट वो देखने में अच्छा लगता है, पर घर में तो यार अभी बन के अभी खप जाएगा। <clears throat> तो मैंने यहाँ पे छोटे छोटे से पीसेस कर लिए हैं पनीर के। यहाँ पे ग्रेवी काफ़ी अच्छे से हो गई थी तो मैंने इसमें ऐड कर दिए जो हमने पालक पीस के रखी हुई थी वो, और अच्छे से इसे फिर हमें मिक्स कर लेना है। इसी में थोड़ा सा हम जो पनीर है हमारा वो भी ऐड कर देंगे। और इसमें ना मैंने पीसते टाइम जब पालक पीसते हैं ना तो उसमें थोड़ी शक्कर डालो तो उसका कलर जो है वो चेंज नहीं रहता, वैसे ही ग्रीन कलर रहता है, तो वो मैंने डालना भूल गई थी। और आप चाहो तो डाल सकते हो, उससे कलर बहुत अच्छा रहता है। ऐसे ही भिंडी का भी रहता है, भिंडी में भी यदि आप डालते मतलब जब भिंडी ऐड करते हो थोड़ी सी शक्कर डाल डाल दो ना तो उसका कलर चेंज नहीं होता है फिर।
तो यहाँ पे मैंने पालक को जो है ऐड कर दिए, थोड़ा सा बॉईल लूँगी। मैंने पनीर भी ऐड कर दिया है और बस यहीं पे मैं थोड़ा सा जितना मैंने मैश कर लिया है उसे क्लीन करूँगी। थोड़ा सा पनीर मैंने ऊपर से ग्रेट करने के लिए बचा लिया है, उसे सुंदर भी दिखती है सब्ज़ी और क्या होता है कि थोड़ा सा ग्रेवी भी अच्छी थोड़ी सी थिक हो जाती है। तो बस यहीं पे मैंने गैस वगैरह भी साथ ही साथ क्लीन कर लिया है। अभी आपको दिखा रही हूँ अच्छे से बॉयल आने लगी है। इसमें मैं थोड़ा सा पनीर जो मैंने बचा के रखा था मैंने इसे भी ग्रेट करके डाल दिया है और अच्छी उबाल ले लूँगी। थोड़ा सा इसकी जो ग्रेवी है वो थिक हो जाएगी और बस फिर उसके बाद हम करेंगे डिनर।
केटरा खानी है तो मन रखने है ना।
अभी ना लहसुन बहुत महंगा है तो यहाँ पे घर के सामने से निकल रहा था तो मम्मी ने चाचा से जिता के रखा था तो यहाँ पे लहसुन मिल गया हमें। बट ये बहुत ज़्यादा छोटा छोटा है, इसे पील करने में ना बड़ी दिक्कत होती है। हमने ना ये कांच का एक जार रखा हुआ है, इसमें हम थोड़ा सा लहसुन पील करके रख लेते हैं करीब एक हफ्ते के लिए जो चल जाए। तो यहाँ पे मैंने और अरहम ने मिल के यहाँ पे लहसुन को पील कर लिया है। और आप ये देखो मौसम कितना ज़्यादा फॉग है, मैं आपको ये दिखा रही हूँ। एंड बहुत अभी थोड़ी सी ठंड बढ़ गई है क्योंकि बारिश का मौसम भी है, थोड़ा सा बारिश भी हो रही है तो इस कारण से ऐसा मौसम है। उसके बाद मैं और शशांक और हम तीनों जन मिलके आ गए हैं मार्केट। हमें थोड़ा सा कुछ सामान लेना था तो हम आए हैं मार्केट और मार्केट से एक दो जर दो जर्सी ली है, पापा के लिए भी लेनी थी तो पापा के लिए भी ली है और एक दो शॉप और गए थे हम, उसके बाद वापस घर आ गई हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना प्लीज़। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care bye. Instagram ID आपको मेरे चैनल का जो कम्युनिटी पोस्ट है ना वहाँ पे मिल जाएगी, तो प्लीज़ वहाँ भी फॉलो करना। बाय।